तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कुछ एडवांस स्ट्रक्चर के बारे में। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, आज की इस वीडियो में कुछ ऐसे एग्जाम्पल आपको बताने वाला हूँ जिसका ट्रांसलेशन आपको लगेगा कि आप बना लेंगे लेकिन आपसे बनेगा नहीं। जैसे वह खाना बनाने लगती है, वह मुझसे बात करने लगता है, तुम रोने लगते हो, हम लोग खेलने लगते हैं। इस टाइप का ट्रांसलेशन आप लोग नहीं बना पाते होंगे। अगर बना लेते हैं तो अच्छी बात है, आप कमेंट करिएगा, उसके बाद आप आंसर चेक करिएगा कि आपने सही बनाया या नहीं। तो आज हम लोग यही देखने वाले हैं कि इस टाइप के सेंटेंस को कैसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे पहचान, उसके बाद जानेंगे हम लोग इसके बारे में, पहचान यानी आइडेंटिटी के बारे में पहले जानेंगे और उसके बाद स्ट्रक्चर यानी फॉर्मूला की ओर बढ़ेंगे। जब तक आपको स्ट्रक्चर नहीं आएगा तब तक आप हिंदी से इंग्लिश ट्रांसलेट नहीं कर पाइएगा। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप सीखते हैं। तो सबसे पहले पहचान देख लेते हैं, ठीक है। पहचान क्या होता है, तो पहचान आप लोग नोट कर लीजिएगा, आपको स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा। प्रेजेंट में आपको पहचान दिखेगा, ने लगता हूँ, ने लगती है या फिर ने लगते हैं इत्यादि आपको दिखेगा, तो ये प्रेजेंट हो जाएगा, ठीक है। पास्ट में आपको क्या दिखेगा, ने लगा, ने लगी, ने लगे, है ना, या फिर आपको ने लगा था, ने लगी थी और ने लगे थे इत्यादि आपको दिखेगा। और फ्यूचर में आपको दिखेगा ने लगेंगे, ने लगेगी, ने लगेंगे, ऐसे आपको कुछ दिखेगा, ठीक है। तो आप लोग समझिएगा वो फ्यूचर का बात किया जा रहा है। जैसे वो खाना बनाने लगेगा, है ना, लगेगा तो ने लगेगा, है ना, बनाने, ने और लगेगा। तो यहाँ पे देखिए पहचान से पता चल जाएगा आपको कि हाँ यही वाला स्ट्रक्चर आपको यहाँ पे दिया हुआ है और यही वाला फॉर्मूला यहाँ पे आपको अप्लाई करना है। तो पहचान से यही पता चल जाता है, ठीक है। तो पहचान आप लोग पहले नोट कर लीजिएगा, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा पहचान, ठीक है। तो अब चलिए स्ट्रक्चर के बारे में जानते हैं, ठीक है। स्ट्रक्चर क्या होता है इसका, तो स्ट्रक्चर इसका होता है सब्जेक्ट प्लस, नोट करते चलिएगा, ठीक है। इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, subject plus subject plus start, क्या होता है, सब्जेक्ट प्लस स्टार्ट या फिर स्टार्ट्स, ठीक है, सब्जेक्ट प्लस स्टार्ट या स्टार्ट्स। तो ये तो प्रेजेंट का हो गया। सर अगर अगर मान के चले पास्ट होगा तब क्या यूज करेंगे, तो देखिए पास्ट होगा तब आपको स्टार्टेड करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, स्टार्टेड, ठीक है। स्टार्ट का भी टू फॉर्म यूज करना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा, स्टार्टेड। तो ये प्रेजेंट के लिए ये हो गया, पास्ट के लिए ये हो गया, फ्यूचर के लिए क्या होगा, तो विल स्टार्ट, क्या हो जाएगा, विल स्टार्ट, ठीक है। पहले आप इसे नोट कर लीजिए, फिर आपको जब एग्जांपल बताऊंगा तो फिर आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। फिर आपको वर्ब का फोर्थ फॉर्म यूज करना है, ठीक है, भी फोर यूज करना है, फिर आपको ऑब्जेक्ट यूज करना है। यही आपका क्या है, स्ट्रक्चर। इसी के हेल्प से आप इस टाइप के सेंटेंस को ट्रांसलेट कर पाएंगे, ठीक है। तो कैसे करेंगे, पहले आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा अच्छे से। देखिए ये वाला जो मैंने बताया है ये किसके लिए है, ये प्रेजेंट के लिए। आप लोग लिख भी लीजिएगा साइड में ताकि आपको याद रहे। ये वाला, ये वाला जो है वो प्रेजेंट के लिए है और ये वाला पास्ट के लिए है, ठीक है, ये वाला पास्ट के लिए है और ये विल विल स्टार्ट किसके लिए है? फ्यूचर के लिए है। ठीक है, तो चलिए ये क्लियर है, यहाँ तक क्लियर है आपको। चलिए अब एग्जाम्पल की ओर ले चलता हूँ। ठीक है, एग्जाम्पल से आपको अच्छे से समझाता हूँ। जैसे फर्स्ट एग्जाम्पल आपका, वह खाना बनाने लगती है। देखिए, वह खाना बनाने लगती है, वह खाना बनाने लगती है, वह खाना बनाने लगती है। चलिए इसको ट्रांसलेट करते हैं। अब आप लोग बना लीजिएगा। पहचान देखिए पहले, ने लगती है, है ना, ने लगती है यानी प्रेजेंट है। तो प्रेजेंट में कौन सा यूज करते हैं, स्टार्ट या स्टार्ट्स यूज करते हैं। तो आपको मैंने टेंस वाले वीडियो में बताया था कि जब भी आपको ही सी इट दिखेगा तो उसके साथ स्टार्ट्स और इसके अलावा कुछ दिखेगा तो स्टार्ट का प्रयोग करेंगे। ठीक है, अगर नहीं पता तो यहाँ पे मैं आपको लिख देता हूँ किसके किसके साथ स्टार्ट्स का प्रयोग करना है। तो देखिए he she it, he she it और singular name, he she it और कोई सिंगुलर नेम होगा तो उसके साथ किसका प्रयोग करेंगे, स्टार्ट्स का प्रयोग करेंगे। स्टार्ट्स एस लगा हुआ जो है उसका प्रयोग करेंगे। इस सबके साथ किसका प्रयोग करते हैं, स्टार्ट्स का प्रयोग करते हैं। तो इस सबको नोट में अच्छे से आप लोग नोट कर लीजिएगा ताकि आपको याद रहे। ठीक है, ये बार बार आपको कोई भी नहीं बताएगा, इसको आप अच्छे से याद कर ले और प्रैक्टिस कर ले। तो यहाँ पे देखिए वह है, तो वह के लिए ही या सी आता है। तो लास्ट में देखिए टी है यानी लड़की के लिए, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा सी, तो क्या हो जाएगा सी। तो देखिए ही सी एट के साथ किसका प्रयोग करेंगे, स्टार्ट्स का, यानी एस वाले का प्रयोग करेंगे क्योंकि ये प्रेजेंट है। तो क्या हो जाएगा सी स्टार्ट्स, तो क्या हो जाएगा सी स्टार्ट्स। उसके बाद देखिए क्या चीज करने लगती है, तो खाना बनाने लगती है, तो सी स्टार्ट्स। और देखिए भी फोर यूज करना है, है ना, वर्ब का फोर्थ फॉर्म यूज करना है। तो खाना बनाना का इंग्लिश क्या होता है, कुक, है ना, कुक होता है। तो सी स्टार्ट्स कुकिंग, ठीक है, क्या हो जाएगा कुकिंग हो जाएगा क्योंकि आईएनजी आपको ऐड करना पड़ेगा। भी फोर क्या होता है, भी वन में आईएनजी ऐड कर देते हैं, तो सी स्टार्ट्स कुकिंग और इसके बाद खाना बनाने लगती है, तो स्टार्ट्स कुकिंग फूड भी यहाँ पे आप लगा सकते हैं, खाना बनाने लगती है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा सी स्टार्ट्स कुकिंग फूड। ठीक है, तो याद रखिएगा आपको हमेशा वर्ब का फोर्थ फॉर्म यूज करना है। फोर्थ फॉर्म क्या होता है तो थोड़ा सा इसके बारे में भी जान लीजिए। फोर्थ फॉर्म कैसे बनाते हैं वर्ब का, तो देखिए वर्ब का जो फर्स्ट फॉर्म होता है ना, बस उसमें आपको आईएनजी ऐड कर देना है। ठीक है, उसमें क्या ऐड कर देना आपको आईएनजी, तो आपका क्या बन जाएगा वो वर्ब का फोर्थ फॉर्म बन जाएगा। और वर्ब के फोर्थ फॉर्म को क्या बोलते हैं हम लोग, जेरंड भी बोलते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं, जेरंड भी बोलते हैं। तो अगर आपको नहीं पता है जेरंड क्या होता है तो आप नीचे कमेंट करिएगा, मैं एक सेपरेट वीडियो बना के आपको बता दूंगा। ठीक है, यहाँ तक तो क्लियर हो गया होगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ तक आपने नोट कर लिया होगा आई होप कि। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगला एग्जाम्पल देख लेते हैं हम लोग। जैसे वह मुझसे बात करने लगता है, ठीक है, वह मुझसे बात करने लगता है, तो देखिए वह मुझसे, वह मुझसे बात करने लगता है, वह मुझसे बात करने लगता है, ठीक है, वो मुझसे बात करने लगता है। तो देखिए यहाँ पे फिर से ही सी इट में से कुछ आया है और यहाँ पे देखिए है है तो आया ना, ने लगता है, ने लगता है आपको दिख गया तो आप लोग समझ जाएगा कि यही वाला स्ट्रक्चर यूज होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ही, उसके बाद किसका प्रयोग करेंगे, स्टार्ट या फिर स्टार्ट्स का, प्रेजेंट है इसीलिए, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा स्टार्ट्स हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा C sorry he starts, he starts. उसके बाद बात करने का क्या होता है टॉकिंग, है ना, टॉक होता है, तो I N G लगा देंगे तो क्या हो जाएगा टॉकिंग, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टॉकिंग। तो ही स्टार्ट्स टॉकिंग मुझसे, तो he starts talking to me, जिससे बात करने लगेगा वहां पे आपको टू लगाना पड़ेगा, टॉक के साथ टू आता है, ठीक है, तो टॉकिंग मी ऐसे हो जाएगा। तो she sorry he starts talking to me, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब जैसे रहेगा वो खेलने लग जाता है, है ना, वो खेलने लगता है। तो थोड़ा फ्यूचर का पहले मैं आपको करा देता हूँ, फिर वो भी एग्जाम्पल अभी जो मैंने आपको बताया था वो भी बता दूंगा, ठीक है। पहले फ्यूचर का भी कुछ एग्जाम्पल आपको करा देता हूँ। जैसे तुम रोने लगोगे, ठीक है, तुम रोने लगोगे, तुम रोने लगोगे, इसका ट्रांसलेशन क्या बनेगा, तो आइए बनाते हैं। तुम का क्या हो जाएगा यू, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा यू। अब फ्यूचर ही देखिए, फ्यूचर है, फ्यूचर के लिए किसका है, फ्यूचर के लिए will start का प्रयोग करते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा you will start, उसके बाद भी फोर। तो यहाँ पे क्या रोना, रोना का इंग्लिश क्या होता है विप, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा विपिंग। क्राइंग भी कर सकते हैं लेकिन विपिंग भी सही होता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा विपिंग, तो you will start whipping, तुम रोने लगोगे, ठीक है। तो फ्यूचर भी हो गया, क्लियर है, अब कोई भी डाउट नहीं होगा। अगर पास्ट होता तब क्या करते हैं, तो पास्ट होता तो स्टार्टेड कर देते हैं। जैसे वो खाना बनाने लगती थी, है ना, तो यहाँ पे थी हो जाएगा बस, है की जगह पे क्या आ जाएगा थी, और यहाँ पे क्या हो जाएगा सी स्टार्टेड कुकिंग फूड, बस यहाँ पे स्टार्टेड हो जाएगा, भी टू यूज कर लेंगे, ठीक है। जैसे एग्जांपल के लिए मैं आपको करा ही देता हूँ, जैसे वह खेलने लगता था, ठीक है, वह खेलने, वह खेलने लगता था, वो खेलने लगता था, वो खेलने लगता था, तो क्या हो जाएगा ही उसके बाद यहाँ पे स्टार्टेड, क्योंकि पास्ट है तो we to वाला स्टार्टेड, तो ही स्टार्टेड प्लेइंग, प्ले का भी फोर यूज करेंगे, ठीक है, तो क्या हो जाएगा प्लेइंग। अब क्रिकेट, जैसे वो क्रिकेट खेलने लगता था तो ही स्टार्टेड प्लेइंग क्रिकेट, ठीक है। आई होप गाइस कि आप लोगों को वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर करके जाइएगा। अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो अगर आपको कोई भी डाउट होगा तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, आपको फिर से बताया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।